Hello student, welcome to Ncert Classes by Rakesh Tembhare sir. आज हम बात करेंगे बच्चों class-11th NCERT mathematics के chapter number two relation and function की। ठीक है बच्चों, इसमें relation और function में अभी हमने देखा था एक्सरसाइज 2.3। अब हम बात करेंगे विविध प्रश्नावली, है ना। विविध प्रश्नावली में कुछ गणित दिए गए हैं, इन पर देखते हैं कि इनको कैसे आप हल कर सकते हैं। इसका पहला क्वेश्चन दिया गया आपके पास, है ना। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट दिया गया संबंध F, F x is equal to, देखो एक संबंध है एफ, है ना। अभी ये संबंध है, देखो संबंध एफ, एफ कब हो जाता है आपको पता है, जब डोमेन के, है ना, जब यानी कह सकते हैं कि जो फर्स्ट सेट होता है, फर्स्ट सेट के एवरी एलिमेंट, है ना, ईच एलिमेंट, प्रत्येक अवयव, है ना, किसी के क्या होते हैं, सेकेंड सेट में क्या होते हैं, कोई ना कोई इमेज बनता है। ठीक है, <clears throat> एक और केवल एक इमेज बनता है, तब क्या कहलाता है, यह संबंध फलन कहला जाता है। तो संबंध एफ क्या होता है, F x is equal to x square, x square दिया है, comma zero is less than x is less than equal to three, ठीक है, और three x comma three is less than equal to x is less than equal to ten द्वारा परिभाषित है। ठीक है, दूसरा संबंध हमारे पास गिवन है कि जी, ठीक है, जी, अब ये function है या नहीं है भी उसके ऊपर चर्चा करेंगे। तो संबंध जी क्या कहता है, g x is equal to x square comma zero is less than equal to x is less than equal to two and three x comma two is less than equal to x is less than equal to ten द्वारा परिभाषित है। ये दो संबंध दिए गए हैं, पहला संबंध है मेरे पास एफ और दूसरा संबंध है जी। ठीक है, दो संबंध दिए गए हैं। अब हमको बताना है, दर्शाइए कि क्यों एफ एक फलन है। अब हमको ये दर्शाना है कि एफ क्यों फलन है और जी एक फलन नहीं है। चलो ठीक है ना, क्वेश्चन यहाँ पर थोड़ा सा घुमा दिया। देखो दो संबंध दिए गए हैं, पहला संबंध, संबंध वैसे संबंध को तो हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, आर से रिप्रेजेंट करते हैं, बट यहाँ पर दो संबंध दिए गए हैं, एक है एफ और एक है जी। तो हमको बताना है कि एफ क्यों संबंध, ए, क्यों फलन है और जी क्यों फलन नहीं है। ठीक है, तो देखिए हल, इसको आप कैसे हल कर सकते हैं इस पर चर्चा करेंगे। तो देखिए अब इसको थोड़ा समझना अच्छे से, बहुत ही प्यार से समझना है इसको। क्या कहता है, F x is equal to, अब देखो यहाँ पर एक साथ दो दो वैल्यू, दो दो function या दो दो हम कह सकते हैं नियम जिसकी बात कर रहे थे, है ना, क्या बोले थे हमने कि जो function है या जो फलन है एक विशेष प्रकार का क्या है, relation है, ये बात किए थे हमने। तो एक रूल क्रिएट करता है, है ना। तो फलन क्या होता है, एक, एक प्रकार का रूल होता है। तो यहाँ पर दो रूल दिए गए हैं, F x is equal to two x square और F x is equal to three x. ठीक है, वैसे ही जी एक्स में भी टू रूल्स दिए हैं हमारे पास, g x is equal to x square और g x is equal to three x. अब ये रूल कब अप्लाई करनी है इस पर विशेष चर्चा करते हैं ना, इसको समझना, क्योंकि ये, ये जो क्वेश्चंस है बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। अभी इस चैप्टर में काम न आए, लेकिन जो अगले चैप्टर होंगे जैसे सांतत्य पढ़ेंगे आप, है ना, आप जैसे लिमिट पढ़ेंगे, उसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो देखिए क्या है, F x is equal to, पहला रूल क्या दिया है, F x is equal to x square. ये एक्स स्क्वायर कब अप्लाई करना है, जब एक्स की वैल्यू जीरो के इक्वल हो जाए या जीरो से बड़ी हो और थ्री के इक्वल हो जाए या थ्री से छोटी हो, तब आप इस function F x is equal to x square की बात करेंगे। लेकिन यहाँ पर यदि वैल्यू थ्री हो जाए, x is equal to three हो या थ्री से बड़ी हो और ten x is equal to ten हो जाए या टेन से छोटी हो, तब आप क्या करेंगे, f x is equal to three x, इस रूल का आप यूज़ करेंगे। ठीक है बच्चों, उसके बाद सेकंड जो हमारे पास relation दिया गया है, सेकंड relation जी एक्स दिया गया है, इस पर भी वही है कि g x is equal to x square, इसका यूज़ कब करेंगे, जब एक्स की वैल्यू जीरो हो, जीरो से बड़ी हो या क्या हो, टू हो या टू से छोटी हो। ठीक है, जीरो और टू, टू भी इंक्लूड हो जाएंगे और इसके बीच की संख्या भी इंक्लूड हो जाएगी। ठीक है, वैसे ही g x is equal to three x कब अप्लाई करेंगे या इस रूल का यूज़ कब करेंगे आप, जब एक्स की वैल्यू टू हो, टू से बड़ी हो या टेन हो या टेन से छोटी हो। ठीक है, तो हम पहले जो रिले, जो हमारे पहला relation है एफ एक्स, इसके ऊपर चर्चा करते हैं। ठीक है, अब देखिए मैं यहाँ पर बहुत ही इससे ज़्यादा नहीं, छोटा सा बताने की कोशिश करूँगा। अब देखिए कि यहाँ पर x is equal to three यहाँ पर भी दिख रहा है आपको, दिख रहा है x is equal to three, x is less than equal to three बोला तो यहाँ पर थ्री इंक्लूड हो जाएगा एक्स की वैल्यू। और यहाँ पर भी देखिए x is equal to three बोला, तो मैं क्या यहाँ पर जब x is equal to three, x is equal to three, तो यहाँ पर हम दोनों भी इस वैल्यू को पुट करके देख लेते हैं। पहले x is equal to three यहाँ की बात करता हूँ, यदि हम क्या बोलेंगे यहाँ पर, यदि x is equal to three ले, यदि x is equal to three ले, तब कौन से function का यूज़ कर लेते हैं यहाँ पर, तब मैं कहूँगा कि f three is equal to, f three is equal to क्या हो जाएगा, f three is equal to, अब x है ना, इसकी बात कर रहे हैं हम, x है तो यहाँ पर x के जगह थ्री लिखेंगे तो थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, तो थ्री का square is equal to nine. ठीक है, और अब सेकंड function की बात करते हैं इस टर्म में, है ना, इस टर्म में कि एफ एक्स की बात करते हैं, f x is equal to, यदि x is equal to three था, देखो x is equal to three ही था, ठीक है, तब क्या बात करेंगे यहाँ पर थ्री एक्स की, है ना, तो ये थ्री और सॉरी एक्स की जगह क्या रखेंगे, थ्री रखने वाले हैं, तो थ्री इंटू, अब ये क्या है, एक्स है, एक्स की वैल्यू थ्री, तो थ्री इंटू थ्री नाइन। ठीक है, अगर मैं यहीं पर अभी बात कर लेता कि x is equal to two लेता तो कौन से function में मुझे रखना पड़ता, देखो x is equal to two, अब x is equal to two मतलब यहाँ दिख रहा है आपको जीरो और थ्री के बीच में आ जाता, मतलब इस function की बात करेंगे। लेकिन अगर x is equal to अभी सेवन की बात करते तो हम इस function की बात कर लेते हैं। क्लियर है, इतनी बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो अब देखिए जब आपने x is equal to three, x is equal to three यहाँ पर रखा तो भी आपके पास ये नाइन आया, x is equal to three यहाँ पे भी रखा तो भी x is equal to nine आया। तो ये क्या है, एक प्रकार का function है, एक प्र, ये जो relation है एक प्रकार का function है। क्यों function है समझो, क्योंकि बेटा जब हमने ये थ्री रखा तो थ्री, ये जो थ्री एलिमेंट है, x की वैल्यू है ना, x की वैल्यू है, ये डोमेन का एलिमेंट है। जब डोमेन के एलिमेंट की हमने बात की है तो ये क्या निकली हमारे पास, इमेज ही तो निकली। एफ एक्स, एक्स की वैल्यू यहाँ पर रखा, एफ एक्स फाइंड हुआ हमें, तो ये देखो नाइन आया, यहाँ पर भी नाइन आया, और ये इमेज ही तो है, और ये इमेज देखो थ्री की इमेज क्या है, नाइन नाइन सेम है, अलग अलग इमेज बनी क्या। मैंने बताया था आपको कि किसी भी एक एलिमेंट की दो इमेज नहीं होगी, एक और केवल एक इमेज होगी। और अगर एक एक से अधिक इमेज हो जाती है तो ये function नहीं होता, ठीक है। तो देखो यहाँ पर थ्री रखे तो थ्री के दोनों, थ्री से दोनों इमेज सेम आई है, मतलब थ्री की इमेज नाइन है, मतलब दिया गया जो relation एफ था वह क्या है, एक function है, ठीक। अब देखते हैं सेकेंड पार्ट, है ना, जी एक्स की बात करते हैं। जी एक्स में यदि x is equal to, देख लो यहाँ पर टू दिख रहा है, x is equal to two, यहाँ पर भी x is equal to two, चलो टू को ही रख करके देखते हैं दोनों फंक्शनों में, इसमें भी रख के देखते हैं, इसमें भी रख के देखते हैं। तो क्या हो जाएगा x is equal to two, तो क्या हो जाएगा f two is equal to, चलो यहाँ रख के देखो तो टू का स्क्वायर, टू का square is equal to four, and यहाँ पर रखेंगे तो f two is equal to three into two is equal to six. देख लीजिए अब क्या आया कि x ये डोमेन का एलिमेंट है, डोमेन का एलिमेंट है x is equal to two, तो हमें टू इमेज फाइंड हुई, एक तो फोर हुई और एक सिक्स हुई। जब इसकी एक ही एलिमेंट की एक से अधिक इमेज फाइंड हो जाए या प्राप्त होगी तो क्या होता है, दिया गया जो relation होता है संबंध नहीं होता। तो अब समझ में आ गया कि f एक प्रकार का फलन है और g एक प्रकार का फलन नहीं है। और फलन है तो क्यों है, क्योंकि ये जो थ्री एलिमेंट था इसकी सेम इमेज फाइंड हुई थी। और जो यहाँ पर g function की बात किए थे हमने, जो g relation की बात किए थे हमने, तो उसमें देख लीजिए ये जो टू एलिमेंट था इसकी दो अलग-अलग इमेज फाइंड हुई, और जब दो अलग-अलग इमेज फाइंड हो गई आपकी तो ये जो एफ relation, सॉरी जो जी relation था वो फलन नहीं होगा। बात क्लियर हो गई? तो please pause the video, note it down. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है उसको क्लीन कर लेते हैं हम। क्या दिया है क्वेश्चन नंबर टू, यदि एफ एक्स, यदि f x is equal to x square तो f one point one minus f one upon one point one minus one ज्ञात कीजिए। ठीक है, अब देखिए क्या कहता है कि क्वेश्चन नंबर टू में यदि f x is equal to x square है, यदि एफ एक्स क्या है, एफ एक्स इक्वल क्या है, एक्स स्क्वायर, एक हमारे पास function गिवन है, ठीक है, तो f one point one minus f one upon one point one minus one ज्ञात कीजिए। तो देखिए हमारे पास एक रूल गिवन है, है ना, तो दिया है, क्या दिया है हमारे पास देख लीजिए, एफ एक्स दिया है, f x is equal to x square given है। अब मुझे क्या फाइंड करना है, एफ वन पॉइंट वन, मतलब एक्स की वैल्यू वन पॉइंट वन है, एफ वन पॉइंट वन मतलब x की वैल्यू x के जगह ही है तो है वन पॉइंट वन, मतलब x की वैल्यू वन है, तो इज इक्वल टू, अब इस x की जगह भी क्या रखूँगा, वन पॉइंट वन ही रखूँगा का स्क्वायर, ठीक है। तो क्या हो जाएगा one point one is equal to one point one का स्क्वायर, तो क्या हुआ, अब वन पॉइंट वन मतलब कितना हो जाएगा, वन पॉइंट टू वन हो जाएगा, है ना, वन पॉइंट वन का स्क्वायर होता है वन पॉइंट टू वन, ठीक है। अब देखिए उसके बाद वह एफ वन की वैल्यू फाइंड करते हैं, तो देखो x की वैल्यू वन दिख रही है यहाँ पर, तो मतलब x की जगह भी वन रखूंगा, तो वन का स्क्वायर इज इक्वल टू कितना हुआ, वन हुआ। तब इन दोनों वैल्यू को यहाँ पर रख देंगे, तब क्या होगा कि F one point one minus F one upon one point one minus one is equal to F one point one की वैल्यू कितनी आई थी, one point two one minus one, ठीक है, एफ वन की वैल्यू वन ही आई थी, अपान ये वन पॉइंट वन है, वन पॉइंट वन माइनस वन, चलो is equal to one point two one में से अगर मैं वन को माइनस कर दूंगा तो ज़ीरो पॉइंट टू वन फाइंड होगा, अपान में वन पॉइंट वन में से वन माइनस करूंगा तो ओनली ज़ीरो पॉइंट वन फाइंड होगा, ठीक है। तो इसकी जो वैल्यू आएगी इसको जो उनको कैंसिल आउट कर देंगे तो is equal to two point one, और यही आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा, ठीक है बच्चों। तो please pause the video, note it down. तो देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कहता है, फलन f x is equal to x square plus twelve sorry two x plus one upon x square minus eight x plus twelve का प्रांत ज्ञात कीजिए, ठीक है बच्चों। तो देखिए इसका प्रांत कैसे ज्ञात करेंगे हम, तो आपके इसको दिख रहा होगा ये ऐसा function मैंने आपको बताया था, ये function कौन सा function है, रेशनल function, परिमेय फलन है कि नहीं, परिमेय फलन। तो देखिए परिमेय फलन का प्रांत कैसे ज्ञात करते हैं, परिमेय फलन का प्रांत ज्ञात करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि इसका हर जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए, है ना। तो क्या हो जाएगा, ये x square minus eight x plus twelve is not equal to zero, is not equal to zero, मतलब क्या हो जाएगा, अब देखो ये एक द्विघात समीकरण है, है ना, पॉलिनोमियल्स है, द्विघात समीकरण है। अब सॉरी <clears throat> quadratic एक क्या है, पॉलिनोमियल नहीं है, द्विघात समीकरण है, बहुपद नहीं है, ठीक है। द्विघात समीकरण है तो क्या हो जाएगा, ये x को लिखेंगे हम एक्स स्क्वायर माइनस, इसको लिख सकते हैं two x plus sorry two x minus six x plus twelve is not equal to zero. कैसे कैसे लिखा समझ में आया? देखो क्या करते हैं, पहले पद का ये जो एक्स स्क्वायर है इसका के गुणांक का गुना अंतिम पद में कर देते हैं, कितना आ गया ट्वेल्व। इस बीच वाले पद को ऐसा तोड़ते हैं कि जोड़ू या घटाऊंगा तो कितना आना चाहिए, माइनस एट एक्स आना चाहिए, और गुना करूंगा तो कितना आना चाहिए, ट्वेल्व आना चाहिए। देखो minus two x minus six x कितना हो गया, माइनस एट एक्स हो जाएगा, और टू इंटू सिक्स कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इन दोनों में क्या कॉमन दिख रहा है हमको, एक्स कॉमन दिख रहा है, चलो कॉमन करो, तो ये हो जाएगा एक्स माइनस टू। अब इन दोनों में से क्या कॉमन कर दूंगा, माइनस सिक्स को कॉमन कर दीजिए, तो x minus two is not equal to zero. ठीक है, अब देखिए x minus two, x minus two दो बार लिखा है तो एक बार लिख लेंगे इसको एक्स माइनस टू। अब कितना हो गया, इसको लिखेंगे एक्स माइनस सिक्स, ठीक है, is not equal to zero, is not equal to zero. तो यहाँ पर एक्स की टू वैल्यू फाइंड हो रही है, x is not equal to two और एक्स सिक्स, ठीक है, x is not equal to two भी हो जाएगा और x is not equal to six भी हो जाएगा। मतलब x की वैल्यू टू और सिक्स नहीं होगी। यदि x की वैल्यू टू और सिक्स हो जाएगी तो क्या होगा, यहाँ पर जो इस क्या दिया गया यहाँ पर हमारे पास परिमेय फलन, इसका जो हर हो जाएगा जीरो हो जाएगा और जीरो होगा तो ये फंक्शन नॉन डिफाइंड हो जाएगा। ठीक है, इसीलिए जिसका प्रांत होगा, प्रांत क्या हो जाएगा, ऑल रियल नंबर माइनस क्या होगा, all real number minus two और ये सिक्स, ये दोनों नंबर यहाँ पर नहीं होंगे। इस रियल नंबर में से क्या माइनस कर देंगे, टू और सिक्स को माइनस कर देंगे, तो जितने भी नंबर्स हमारे पास रहेंगे वो इस दिए गए फंक्शन के क्या हो जाएंगे, डोमेन हो जाएंगे, प्रांत हो जाएंगे। ठीक है बच्चों, तो please pause the video, note it down. ठीक है, देखते हैं question number four. Question number four क्या है, क्या कहता है, f x is equal to, f x is equal to square root x minus one द्वारा परिभाषित वास्तविक, द्वारा परिभाषित वास्तविक फलन एफ का प्रांत, फलन एफ का प्रांत तथा परिसर ज्ञात कीजिए, तथा परिसर ज्ञात कीजिए। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है ये हमारे पास। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है, f x is equal to under root x minus one द्वारा परिभाषित वास्तविक फलन एफ का प्रांत तथा परिसर ज्ञात कीजिए। तो हमें इसका प्रांत और परिसर ज्ञात करना है। ठीक है बच्चों, तो देखिए आप सबसे पहले क्या करेंगे, आपको पता है कि जो फंक्शन है इसमें क्या दिया गया, f x is equal to under root x minus one है। आपको पता है कि ये जो स्क्वायर रूट है इसके अंदर की वैल्यू कभी भी जीरो या जीरो से छोटी नहीं हो, जीरो से छोटी नहीं होती है, जीरो से छोटी नहीं होती, मतलब कैसी होनी चाहिए, जीरो या जीरो से बड़ी होनी चाहिए। ठीक है, तो हम क्या बोलेंगे, हमको क्या ज्ञात करना है, प्रांत ज्ञात करना है। ठीक है, प्रांत ज्ञात कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा, x minus one is greater than equal to zero, या तो जीरो हो जाए या जीरो से बड़ी हो जाए। ठीक है, तो क्या होगा, अब इस माइनस वन का ट्रांसफर इधर करेंगे तो x is greater than equal to कितना हो जाएगा, ये वन हो जाएगा। ठीक है, तो x is greater than equal to one हुआ, मतलब इस x की वैल्यू या तो वन होगी या तो वन से बड़ी होगी। तब हम इसका प्रांत क्या कहेंगे, इसका जो प्रांत हो जाएगा वो क्या होगा, कि close interval one to infinity, ठीक है, वन टू इन्फिनिटी यही होगा इसका प्रांत हो जाएगा, क्योंकि इसकी जो वैल्यू होगी एक्स की वैल्यू या तो वन दिख रही है या वन से बड़ी दिख रही है, इन्फिनिटी तक जाएगी, ठीक है। उसके बाद हम परिसर की बात करेंगे, परिसर। अब परिसर क्या हो जाएगा बच्चों, तो परिसर हमको ज्ञात करने के लिए इस एफ एक्स को हम क्या मान लेंगे, इस एफ एक्स को हम वाई मान लेंगे, तो y is equal to कितना हो जाएगा, square root x minus one होगा, ठीक है। अब इसका वर्ग हटाना है, सॉरी वर्गमूल हटाना है, तो क्या कर देंगे, इधर वर्ग लगा देंगे, y square is equal to x minus one, ठीक है। अब इस x की वैल्यू फाइंड करना है तो इसका ट्रांसफर इधर, तो x is equal to y square minus sorry plus one हो जाएगा। अब देखिए x की वैल्यू, x की वैल्यू कितनी, y स्क्वायर प्लस वन हो गई, यहाँ पर x की वैल्यू रख देते हैं तो क्या हो जाएगा, y square plus one is greater than equal to one हो जाएगा। इस वन से वन कैंसिल, तो y square is greater than equal to कितना हो जाएगा, zero. So y is y is greater than equal to कितना होगा, जीरो हो जाएगा। मतलब y की वैल्यू क्या होगी, या तो जीरो होगी या जीरो से कैसी होगी, बड़ी होगी, या तो जीरो होगी या जीरो से बड़ी होगी। मतलब इसका जो परिसर होगा, परिसर की अगर बात करें हम तो परिसर क्या हो जाएगा बेटा, इसका परिसर होगा close interval zero to infinity, ठीक है, जीरो टू इन्फिनिटी, ये आपका परिसर होगा। तो ये क्वेश्चन भी हो गया हमारा, तो please pause the video, note it down. देखते हैं next question, question number five. Question number five हमारे पास दिया है f x is equal to modulus x minus one, यही तो गिवन है, ठीक है, वन द्वारा परिभाषित वास्तविक फलन एफ का प्रांत तथा परिसर ज्ञात कीजिए, ठीक है। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है बच्चों यहाँ पर। तो देखिए इसका प्रांत देखेंगे तो प्रांत तो सीधे सीधे लिख सकते हैं हम इसका, है ना। प्रांत, प्रांत क्या होगा, क्या कहता है कि f x is equal to, है ना, f x is equal to modulus x minus one. अब आपको पता है कि किसी भी function का जो प्रांत होता है वो रियल नंबर होता है, और यहाँ पर भी रियल नंबर ही होगा, ऑल रियल नंबर। क्यों रियल नंबर होगा, क्योंकि देखो किसी भी मॉडलस के अंदर की वैल्यू हमेशा रियल होती है। तो क्या हो जाएगा, इसका जो प्रांत होगा ऑल रियल नंबर होगा। अब परिसर की बात करते हैं, परिसर, अब हमको परिसर की बात करना है। जब हम यहाँ पर कोई भी रियल नंबर रखेंगे, जब हम क्या करेंगे, इसमें कोई भी रियल नंबर रखेंगे तो इसका जो परिसर आएगा वो परिसर कैसा होगा, या तो परिसर देखो, देखो अब परिसर रखेंगे तो कोई भी आप यहाँ पर पॉजिटिव रखो, निगेटिव वैल्यू रखो, हमेशा वो कैसी होने वाली है, पॉजिटिव वैल्यू आने वाली है। या तो जीरो भी हो सकता है या जीरो से कैसी होगी, बड़ी होगी। तो इसका जो परिसर होगा वो हो जाएगा बेटा जीरो, सॉरी जीरो यानी ऊपर close interval zero and infinity, ये इसका क्या हो जाएगा, परिसर हो जाएगा। कैसे परिसर होगा आप समझो, एक बात, बात समझो अच्छे से।
अगर मैंने बोला यहाँ पर माइनस वन रखा, यहाँ पर मैंने माइनस वन रखा तो minus one, minus one, minus one, minus two, minus two का मॉड टू हो जाएगा, ठीक है। यदि आप यहाँ पर क्या रखते हैं, प्लस वन भी रखते हैं तो प्लस वन रखोगे तो जीरो हो जाएगा और जीरो का मॉडल जीरो होगा, ठीक है। अब कोई भी वैल्यू रखो तो जीरो से बड़ी ही होगी हमेशा, ठीक है। तो कैसे हो जाएगी, या तो जीरो होगा या जीरो से बड़ी आएगी, तो क्या हो जाएगा वो close interval zero to infinity, है ना। ये आपका क्या हो जाएगा परिसर। तो ये हो गया आपका question number five. Close, please pause the video, note it down. देखिए question number six, question number six क्या है, मान लीजिए कि f is equal to x, है ना, एफ इज इक्वल टू सर्पाकार ब्रैकेट कर, small bracket x, x square upon one plus x square, small bracket close, x is belong to R, है ना, सर्पाकार ब्रैकेट क्लोज कर दिए। आर से आर में एक फलन है, तो एफ का परिसर निर्धारित कीजिए। तो एफ, एफ का हमें परिसर निर्धारित करना है, ठीक है बच्चों, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो आपको ये यहाँ याद रखना है। सबसे पहले तो दिया है लिखिए, है ना, दिया है, क्या दिया है आपके पास, यहाँ पर दिया है एफ एक्स, है ना, मतलब कि f x is equal to, मैं इसको वाई मान लूँ, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, x square upon one plus x square, ठीक है, यही तो दिया है, f x is equal to x square upon one plus x square. अब देखिए इसका ट्रांसफर इधर कीजिए तो y into one plus x square is equal to x square. अब देखिए वन का मल्टीप्लाई तो one into y plus y, है ना, one into y into one into y is equal to y और y into x square is equal to y x square is equal to x square. अब देखिए इसका, देखो इसका ट्रांसफर आप इधर कर दीजिए, ठीक है, इसका ट्रांसफर इधर कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, x square minus y x square is equal to y. दोनों में से एक्स स्क्वायर को कॉमन कर दीजिए तो one minus y is equal to y. अब देखिए इसका ट्रांसफर इधर कीजिए तो एक्स, ठीक है, ये हो जाएगा x square, x square is equal to y upon one minus y. अब आपको एक बात यहाँ पता होनी चाहिए कि x square is greater than equal to हमेशा जीरो होता है। X square is greater than equal to हमेशा क्या होता है, जीरो होता है। तो इस एक्स स्क्वायर की वैल्यू यहाँ पर पुट कर दीजिए तो हो जाएगा वाई स्क्वायर अपान में, सॉरी वाई अपान में one minus y is greater than equal to zero. इसका ट्रांसफर इधर कर दीजिए तो y is greater than equal to zero, मतलब y की वैल्यू क्या होगी, इस y की वैल्यू क्या होगी, हमेशा या तो जीरो होगी या जीरो से बड़ी होगी, पर कहाँ तक होगी अब इस पर चर्चा करते हैं। देखिए क्या दिया है, वन माइनस वाई, है ना, one minus y, one minus y. अब देखेंगे कि वन माइनस अगर हम y की बात कर ले यहाँ पर तो क्या टर्म होगा, वन माइनस वाई। तो अब हम बात करते हैं is greater than, is greater than है ना, one minus y is greater than की बात करेंगे तो ये जीरो हो जाएगा, one minus y is greater than zero, क्योंकि इसकी वैल्यू जीरो से कैसी होनी चाहिए, बड़ी होनी चाहिए, ठीक है।
तो क्या हो जाएगा कि इसका ट्रांसफर इधर कर दीजिए तो y one is greater than y, मतलब y is greater than one. मतलब अगर हम परिसर की बात करें तो परिसर क्या हो जाएगा, देखो या तो जीरो होगा या जीरो से बड़ा होगा, लेकिन जीरो से बड़ा कहाँ तक होगा, देखो y की वैल्यू वन से कैसी होती है, छोटी होती है, y की वैल्यू वन से कैसी होती है, छोटी होती है। तो आप क्या बोलेंगे, जीरो होगा या जीरो से बड़ा होगा, लेकिन क्या होगा, वन तक होगा। तो ये इसका क्या हो जाएगा, परिसर, यही आपका क्या होगा, आंसर होगा। ठीक है बच्चों, तो please pause the video, note it down. देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। ठीक है, क्या है क्वेश्चन नंबर सेवन कि मान लीजिए कि क्या मानना है हमना हमारे पास कि f comma g from R to R क्रमशः, है ना, f from f comma g from R to R क्रमशः f x is equal to x plus one and g x is equal to two x minus three द्वारा परिभाषित है, द्वारा परिभाषित है। तो मुझे f plus g comma f minus g और f अपॉन जी ज्ञात करना है, ज्ञात कीजिए। ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है हमारे पास। क्या कहता है कि मान लीजिए कि f comma g from R to R क्रमशः f x is equal to x plus one and g x is equal to two x minus three द्वारा परिभाषित है, तो एफ प्लस जी है ना, f plus g, f minus g और एफ अपॉन जी ज्ञात कीजिए। तो देखिए आप कैसे ज्ञात करेंगे। तो सबसे पहले f x plus g x ज्ञात कर लेते हैं, f x plus g x. तो f x plus g x क्या हो जाएगा, f x plus g x ही तो ज्ञात करने बोला है। तो देखिए सबसे पहले एफ एक्स की वैल्यू कितनी है हमारे पास, एक्स प्लस वन है। ठीक है, अब प्लस जी एक्स की वैल्यू क्या है, टू एक्स माइनस थ्री, सही लिखे हैं टू एक्स माइनस थ्री, ठीक है, is equal to क्या हो जाएगा, इस ब्रैकेट को ओपन कर दीजिए तो x plus one plus two x minus three is equal to, देखो two x plus x three x, अब देखिए ये प्लस वन माइनस थ्री तो माइनस टू, ये आपका राइट आंसर होगा। देखते हैं सेकंड, ये फर्स्ट हो गया, सेकंड क्या हो गया कि f x minus g x Is equal to, चलो f x minus g x लिखते हैं, तो एफ एक्स की value x plus one minus g x की वैल्यू कितनी है, टू एक्स माइनस थ्री। ठीक है बच्चों, तो देखिए क्या होगा, एक्स प्लस वन, ठीक है ना, तो x plus one, x plus one की एक्स प्लस वन होगा माइनस, माइनस चिन्ह का जब कोष्टक में मल्टीप्लाई करेंगे आप तो कितना हो जाएगा, minus two x plus three. चलो अब इसको आप हल कर दीजिए तो क्या होगा, minus two x plus x minus x and plus three plus one plus four, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। एंड थर्ड आप बात करेंगे एफ अपॉन जी, मतलब f x upon g x की बात करेंगे आप, तो is equal to f x क्या है, x plus one upon g x क्या है, टू एक्स माइनस थ्री, और यही आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा। तो आपको ये समझ में आ गया होगा। तो please please pause video, note it down. ठीक है बच्चों, देखते हैं इसका नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन नंबर एट क्या कहता है, मान लीजिए कि f is equal to one one two three zero minus one minus one minus three, Z से जेड में, जेड से जेड में f x, f x is equal to a x plus b द्वारा परिभाषित एक फलन है, जहां ए बी कोई पूर्णांक है, जहां ए बी कोई पूर्णांक है, ए बी को निर्धारित कीजिए, ए बी को निर्धारित कीजिए। ठीक है बच्चों, तो क्वेश्चन नंबर एट बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। मान लीजिए कि f is equal to, दिख रहा है सभी को, है ना, पूरा क्लियर क्लियर दिख रहा है ना।
अब देखिए कि मान लीजिए कि f is equal to one one two three zero one है ना, माइनस वन थ्री, जेड से जेड में f x is equal to a x plus b द्वारा परिभाषित एक फलन है जहां ए बी कोई पूर्णांक है, तो ए बी को हमें निर्धारित करना है। ठीक है, तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें, दिया है जो दिया गया फलन है, दिया गया फलन, तो दिया गया फलन क्या है बेटा, दिया गया, यहाँ पर लिखेंगे दिया गया फलन। ठीक है, तो दिया गया फलन क्या है, f x is equal to a x plus b and अगर हम function की बात करें है ना, तो ये तो फलन है और ये क्या है, एक function है, इस पर ही डिपेंडेड, ये फलन है, ये एक नियम है कहना चाहिए, और ये क्या है, फलन है, तो फलन क्या है वह। आप देखेंगे f is equal to क्या दिया गया, one one and two three and zero minus one and minus one minus three. Okay, अब जेड से जेड में बोला है, ठीक है, जेड से जेड में, जेड मतलब क्या हो गया है ना, पूर्णांक हो गए, तो जेड से जेड में एक कहता है कंडीशन। तो देखिए बहुत ही ध्यान समझते हैं। अब हम क्या बोलते हैं, यहाँ से हम देख करके बता देते हैं। यहाँ पर ये x की वैल्यू है, ये भी x की वैल्यू, ये भी x की वैल्यू, ये भी x की वैल्यू, ये y की वैल्यू, y की वैल्यू, y की वैल्यू और y की वैल्यू। क्लियर है ना, डोमेन की वैल्यू और ये कोडोमेन के, यानी डोमेन हो गया और ये रेंज हो गया, domain range, domain range, domain range, है ना। ठीक है, तो बहुत ही अच्छे से समझना इसको। तो अगर मैं कहता हूं कि यहाँ पर x is equal to one, हमने कहा यहाँ से देख करके बोला मैंने, यहाँ से देख करके, यानी यहाँ से देख करके, है ना, x is equal to मैंने क्या कहा, वन कहा। तब अगर x is equal to one यहाँ रखेंगे आप, f one is equal to, तो क्या हो जाएगा, a प्लस या a, अब x की वैल्यू वन हो गई तो ये one plus b is equal to a plus b, ये टर्म दिख गई आपके पास। ठीक है, अब क्या कहते हैं कि यदि आप, यदि आप क्या कह देते हैं यहाँ पर कि अब अगर आप टर्म को देखिए अच्छे से तो x is equal to one कहा तो ये टर्म हो गई, लेकिन यदि x is equal to मैं टू कह दूं, है ना, या x is equal to zero कह दूं तो क्या टर्म होगी। अब बहुत ही ध्यान समझना। तो अब देखो f1 की वैल्यू कितनी है, f1 की वैल्यू वन ही तो है, ये क्लियर हो गया, तो इन इक्वेशन नंबर फर्स्ट ये क्लियर हो गया। अब मैं क्या कहता हूँ, देखो ध्यान से, अभी समझ में नहीं आओगा, देखो x is equal to one ये लिया मैंने, क्लियर हो गया। तो मैंने इस function में मान रखूंगा तो f1 रखा, f1, a के जगह a, x के जगह वन और ए बी के जगह b, ये क्लियर हो गया। अब मैंने क्या कहा कि एफ, एफ वन रखा था, लेकिन ये एफ वन रखा तो ये एफ वाई ही तो है और ये वाई की वैल्यू क्या है, वन है, क्लियर हो गया इतना। तो मैंने कहा कि F one is equal to one, ठीक है। अब ए की जगह ए, ए इंटू वन, ए हो जाएगा प्लस बी, समीकरण नंबर एक। अब देखो अगर मैंने कहा कि यहाँ से, यहाँ से एक्स की वैल्यू जीरो रख देता हूँ, x is equal to zero रख दिया जाए तो क्या हो जाएगा, f zero is equal to, f zero is equal to, अब देखो a into zero plus b, तो भैया a into zero is equal to zero, तो जीरो लिखने की आवश्यकता नहीं है, बी हो गया, और एफ जीरो की वैल्यू कितनी है यहाँ पर, माइनस वन है, इक्वेशन नंबर टू।
अब अगर इक्वेशन नंबर टू तो बी की वैल्यू हमको मिल गई, इस इक्वेशन नंबर टू से इक्वेशन नंबर वन में वैल्यू रख देंगे तो क्या होगा, बी की वैल्यू यहाँ रख रहा हूँ मैं, तो हो जाएगा one is equal to A plus minus one. Clear? चलो ठीक, इसका ट्रांसफर इधर देखो, इसको ऐसा लिखेंगे one is equal to A minus one, इसका ट्रांसफर इधर, तो A is equal to two, तो आपके पास ए की वैल्यू मिल गई और ये बी की वैल्यू मिल गई। ठीक है, तो यही आपको ज्ञात करना था, यही आपका आंसर होगा। ठीक है बच्चों, तो समझ में आया होगा, जिसके नहीं समझ में आया तो वीडियो को एक बार पॉज करके फिर से देखिए। तो प्लीज़ इस क्वेश्चन को आप लिख लीजिए, please pause the video, note it down. देखते हैं question number, next question number हम बात करने वाले हैं नाइन की। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कहता है, बहुत ही ध्यान समझेंगे, वो क्वेश्चन का आंसर ठीक था कि नहीं देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर हम कौन सा देख रहे थे, सेवेंथ, एट्थ देख रहे थे, ए की वैल्यू टू, ठीक है, और बी की वैल्यू माइनस वन, ठीक है। अब देखिए, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कहा, आर इज इक्वल टू, बहुत ही ध्यान से समझिएगा, क्वेश्चन नंबर नाइन, इसको पूरा नहीं लिख रहे हैं, थोड़ा बड़ा है इसीलिए, तो कुछ relation लिख लेते हैं। R is equal to A B from A B is belong to capital N तथा A is equal to B square. ठीक है, द्वारा परिभाषित एन से एन में एक संबंध आर है, एक संबंध आर है, क्या निम्नलिखित कथन सत्य है? पहला क्या कथन दिया है देख लीजिए। फर्स्ट जो कथन दिया है हमारे पास, A A is belong to R सभी A is belong to N. बहुत ही ध्यान समझिएगा इस क्वेश्चन को। क्या कहा है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन में कि एक relation गिवन है हमारे पास, जो relation क्या है, R is equal to A B such that A B A comma B is belong to N तथा A is equal to B square, A is equal to B square. अब देखिए क्या कहता है ए ए, फर्स्ट वाला क्वेश्चन कहता है कि यह कथन सत्य है या असत्य हमको बताना है। ठीक है, तो देखिए पहला क्या कहा उसने कि A is belong to R सभी A is belong to N के लिए सत्य है या असत्य है। तो देखिए ध्यान से, अब मैंने, मैं कहूँगा यहाँ पर कि यदि मैं ए की वैल्यू वन रखा तो भैया ये वाली भी तो वैल्यू वन ही होनी चाहिए ना, पर यहाँ पर क्या बोलता है, A is equal to B square, A is equal to क्या कहता है बी स्क्वायर। तो क्या ये कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा? नहीं। बट यहाँ पर कह, कह दे अगर जीरो रख दे तो जीरो रख दे, but A is not, zero is not belong to capital N, तो दिया गया कथन कैसा है हमारा, असत्य है। नहीं यही बात समझ में, नहीं यही बात समझ में। तो देखिए एक बार फिर से क्या कहा उसने एक relation गिवन है, इतनी बात समझ में आ गई। अब ये relation कैसा समझो, A B is such that A comma B is belong to N तथा A is equal to B square. ये इतना समझ में आया। अब समझो अच्छे से थोड़ा सा ये relation क्या है। देखो मैं यहाँ इस relation को लिख करके बताता हूँ। Relation क्या कहता है, ए बी के फॉर्म में है, ठीक है, और ए बी दोनों के किससे बिलोंग कर रहे हैं, नेचुरल नंबर से बिलोंग कर रहे हैं। और नेचुरल नंबर कहाँ से कहाँ तक होती है, वन से लेकर इन्फिनिटी तक होती है। इतनी बात क्लियर है। अब मैंने कहा कि नेचुरल नंबर से वन रखा, ए की वैल्यू वन, ए की वैल्यू वन, तो जो बी स्क्वायर होगा, ध्यान से समझना मैं क्या कह रहा हूं कि ए की वैल्यू वन तो इस बी की वैल्यू क्या होगी, समझो ना। देखो ध्यान से, अगर मैं यहां बी की वैल्यू रखता हूं, बी की वैल्यू वन कहा मैंने, समझ में आई। जब बी की वैल्यू वन रखा तो बी, बी की वैल्यू वन रखा तो वन का स्क्वायर वन ही होगा। चलो वन का स्क्वायर वन हो गया, इतनी बात समझ में आई। चलो आगे अब देखते हैं कि यहां पर सेकेंड टर्म देखते हैं कि यदि मैंने b की वैल्यू टू रख दिया तो भैया टू का स्क्वायर कितना होगा, फोर होगा, ठीक है। अब मैंने कहा कि b की वैल्यू थ्री रख दिए तो थ्री का स्क्वायर कितना होगा, नाइन होगा, और ऐसे ही आगे बढ़ते चलेगा ऑल नेचुरल नंबर के लिए, ठीक है। अब देखो ना क्या बोलता है, A A is belong to R, सभी A is belong to N. हाँ देखो A A is belong to R, सभी A is belong to N कहा उसने, तो ये क्या कथन सत्य होगा क्या? केवल ए वन वन के लिए ही तो सत्य दिख रहा है, बाकी के लिए दिख रहा है क्या? नहीं, तो ये क्या हो गया हमारा असत्य हो गया। सेकंड देखो, सेकंड क्या कहता है, सेकंड कहा कि A B is belong to R का तात्पर्य है, तात्पर्य है कि B A is belong to R, ठीक है। अब क्या कहा सेकंड में कि A B is belong to R का तात्पर्य है कि B A is belong to R, क्या ऐसा हो सकता है? यहाँ अगर फोर टू है तो क्या टू फोर होगा क्या? नहीं, तो ये भी क्या होगा, असत्य होगा। बात समझ में आ रही है? यहाँ अगर फोर टू है तो क्या टू फोर है? नहीं है, तो दिया गया कथन ये भी असत्य है। देखिए थर्ड, अब क्या कहता है कि A B is belong to R, B C is belong to R का तात्पर्य है, है कि A C is belong to R.
ठीक है, अब देखिए A B is belong to R, B C is belong to R का तात्पर्य है कि A C is belong to R. अब ध्यान समझो, अगर मैंने कहा कि अगर ए बी की, अगर ए की वैल्यू मैंने, देखो ध्यान से, अभी यहाँ से यहाँ रखता हूँ मैं टू फोर, अगर मैंने बोला कि फोर टू है, जब ए बी हमने कहा A B is belong to, देखो A B is belong to R, ये बात हो गई। अब देखते हैं कि B C is belong to, है ना, अब देखते हैं B C is belong to R, अब B C is belong to R होगा ही नहीं। देखो A B is belong to R तो B C is belong to R का तात्पर्य है कि A C is belong to R, ये हो ही नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता? देखो अब यहाँ ध्यान समझना कि अगर मैंने बोला four two is belong to R है तो भैया टू और इसका अगर कोई नंबर ले लेंगे यहाँ पर तो उसका स्क्वायर टू हो जाएगा। ठीक है, देखो ध्यान से, अगर मैंने यहाँ पर फोर टू ने कहते हुए अगर मैंने कहा कि नाइन और ये थ्री कहा, ठीक है, नाइन और थ्री कहा, अब जब नाइन और थ्री कहा तो nine three is belong to R, तो सेकंड अगर हम बात कहेंगे कोई और अन्य वैल्यू कह देंगे तो वो बिलोंग कर देगा, लेकिन क्या ए सी बिलोंग करेगा आर में? नहीं, तो ये भी कैसा हो जाएगा आपका कथन, असत्य हो जाएगा। कैसा कथन हो जाएगा? असत्य हो जाएगा। तो please pause the video, note it down. तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन क्या कहता है। मान लीजिए कि A is equal to one two three four and B is equal to one five nine eleven fifteen and sixteen और F is equal to one five two nine three one four five and two eleven. क्या निम्नलिखित कथन सत्य है? अपने उत्तर का औचित्य भी देना है हमें। पहला क्वेश्चन क्या कहता है, F is equal F comma A से बी में एक संबंध है। चलो ठीक, क्या ए से बी में एक संबंध है? तो ध्यान से देखिए, वन का पेयर, देखो वन का पेयर किसके साथ हो रहा है, फाइव के साथ। देखो वन का संबंध फाइव के साथ है, फिर वह टू का relation किसके साथ है, नाइन के साथ है, फिर थ्री का relation किसके साथ है, तो वन के साथ है, फिर फोर का relation किसके साथ है, फाइव के साथ है, एंड फिर टू का relation किसके साथ है, तो इलेवन के साथ है। तो दिया गया जो हमारे पास एफ एक मतलब कि ये relation ही है, तो एफ ए से बी में क्या है, एक संबंध है। ए से बी में कैसे संबंध है, तो देख लीजिए कि यहाँ पर अगर हम बात करें तो देखो यहाँ पर एक आ, किसके वेन डायग्राम के सहायता से हम समझ लेते हैं। वन फाइव क्या हो गया, one five sorry one five कहते हैं, one two three and four and one five nine eleven fifteen and sixteen, ये ए है, ए बी है। देखो वन का इमेज फाइव, टू का इमेज नाइन, थ्री का इमेज वन, फोर का इमेज फाइव एंड फोर का इमेज हो गया, क्या हो गया, फाइव हो गया, एंड टू का इमेज क्या है, इलेवन है। तो दिया गया हमारे पास एफ जो दिया है, एफ ए से बी में क्या है, एक संबंध है। अगर हम बात करें कि एफ ए से बी में एक क्या है, फलन है, तो इसी वेन आरेख के माध्यम समझ लेते हैं हम। क्या दिया गया है, कि वन का देखो, वन का इमेज फाइव है, फोर का भी इमेज फाइव, कोई दिक्कत नहीं, दो अदर अलग अलग एलिमेंट की एक ही इमेज बन जाए कोई फ़र्क नहीं करता, लेकिन एक ही एलिमेंट की दो इमेज नहीं बननी चाहिए। यहाँ देखो टू, टू की इमेज नाइन भी है और इलेवन भी है, तो टू की दो अलग अलग इमेज बनी है, अलग अलग इमेज बनी है, मतलब दिया गया जो ये एफ है वो है एक function नहीं है, या दिया गया जो संबंध है relation है वो एक function नहीं है। ये क्लियर हो गया। तो पहला पॉइंट आपको क्वेश्चन नंबर टेन समझ में आ गया होगा, तो please pause the video, note it down. देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कहता है, मान लीजिए कि ठीक से दिख रहा है सभी को, मान लीजिए कि F F is equal to A B है ना, A B comma A plus B from A comma B is belong to Z द्वारा परिभाषित Z cross Z का एक उपसमुच्चय है। क्या एफ जेड से जेड में एक फलन है? अपने उत्तर का औचित्य भी देना है, ठीक है। क्या कहता है कि मान लीजिए कि F comma F is equal to A B, A plus B, A B is belong to Z द्वारा परिभाषित जेड क्रॉस जेड में एक उपसमुच्चय है। क्या एफ जेड से जेड में एक फलन है? तो देखते हैं फलन है या नहीं है। तो <clears throat> अपने उत्तर का भी औचित्य देना है हमें। तो क्या कहता हूँ कि मान लिया जाए या दिया है, सबसे पहले देख लेते हैं क्या दिया है हमारे पास। F is equal to A B A plus B such that A comma B is belong to Z, A comma B is belong to Z हो गया। अब देखिए कि यदि A is equal to मैंने कहा zero and B is equal to one, ठीक है, तो क्या हो जाएगा कि A into B is equal to A की value zero into one is equal to zero and A plus B is equal to zero plus one is equal to one, ठीक। एंड वह A is equal to हम मान लेते हैं अब पुनः zero and B is equal to हम मान लेते हैं टू, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो क्या हो गया कि A into B is equal to zero into two equal to zero and A plus B is equal to zero plus two is equal to two.
तो देखिए यहाँ पर कि अब अगर हम function की बात करें तो f is equal to कितना आया, ज़ीरो से वन आया और ज़ीरो से ही टू भी आया, है ना, ज़ीरो से तो यहाँ ज़ीरो की इमेज वन भी है और ज़ीरो की इमेज क्या है, टू भी है। तो इसी प्रकार से आगे और पेयर बनेंगे, है ना, पेयर बनते चलेंगे। तब ध्यान से देखिए कि यहाँ पर एक ही एलिमेंट की, एक ही एलिमेंट की क्या हो रही है, दो अलग-अलग इमेज बन रही है। तो दिया गया जो relation होता है वह function नहीं होता। तो यह क्या है, एफ जेड से जेड में एक फलन नहीं है। क्लियर है? तो please pause the video, note it down. देखिए question number twelve, question number twelve क्या है, मान लीजिए कि a is equal to nine, ten, eleven, twelve, thirteen तथा f is equal f from A to N, F N is equal to N का महत्तम अभाज्य गुणांक द्वारा परिभाषित है, एफ का परिसर ज्ञात कीजिए। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, नहीं है हार्ड, थोड़ा लगते हैं ऐसे क्वेश्चन पढ़ने से कि बहुत हार्ड होंगे, ठीक है। अब देखिए क्या कहा है यहाँ पर, एक हमारे पास एक सेट दिया गया है ए। अब देखो क्या कहता है, A is equal to nine, ten, eleven, twelve and thirteen और F from A to N, A to N मतलब एन क्या नेचुरल नंबर है, प्राकृतिक संख्या है, और F N is equal to N का महत्तम अभाज्य गुणांक गुणांक। ये बात आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है, ठीक है बच्चों। तो देखिए एफ एन की वैल्यू मैं यहाँ से ले लेता हूँ, ठीक है, ये हो गया nine is equal to nine, और इस नाइन के अभाज्य गुणांक, गुणांक क्या हो जाएंगे, ये हो जाएंगे देखो, आ, थ्री भी होगा और थ्री भी होगा। उसके बाद एफ टेन की बात करते हैं तो टेन का कितना होगा बेटा, टू भी होगा और फाइव भी होगा। उसके बाद एफ इलेवन की बात करते हैं तो इसके कितने होंगे, इलेवन होगा। फिर एफ ट्वेल्व की बात करते हैं तो क्या होगा, एफ ट्वेल्व के अभाज्य गुणांक, गुणांक कितने होते हैं, two into two into three हो गया। उसके बाद एफ थर्टीन की बात करता हूँ तो कितना होगा, इसका ओनली थर्टीन होगा। तब हम function बनाते हैं तो एफ is equal to कितना होगा, देखो नाइन रखे थे तो नाइन, अब यहाँ से महत्तम अभाज्य गुणांक ले लेंगे तो दोनों में दोनों ही महत्तम दिख रहे हैं तो थ्री क्रॉस थ्री है तो मैं थ्री ही ले लूँगा। उसके बाद टेन की बात करता हूँ तो टेन लिए, तब टेन का महत्तम अभाज्य गुणांक, अब देखो दो है, two in two into five है, अब टू भी है और फाइव भी है तो यहाँ से मैक्सिमम लेंगे, अधिकतम बोला ना, महत्तम बोला यहाँ पर, तो फाइव ले लूँगा। उसके बाद क्या हो जाएगा, इलेवन, इलेवन की बात करेंगे तो इलेवन का कितना हो जाएगा बेटा, इलेवन ही होगा। उसका ट्वेल्व लेंगे तो ट्वेल्व का कितना होगा बेटा, मैक्सिमम थ्री होगा। उसके बाद, अ, थर्टीन है ना, तो थर्टीन का ग्रेटेस्ट कितना होगा बेटा, थर्टीन ही होगा। तो ये बन गया हमारा function. अब function बन गया तो हमें रेंज निकालना है, है ना, परिसर ज्ञात करना है। तो रेंज क्या हो जाएगा इसका, रेंज तो आपको पता है किसी भी function का फर्स्ट एलिमेंट डोमेन का एलिमेंट कहलाता है, है ना, ये डोमेन के एलिमेंट है। और किसी भी function का सेकेंड एलिमेंट क्या कहलाता है, ये जो सेकेंड एलिमेंट है ये रेंज के एलिमेंट कहलाते हैं। तो क्या क्या बन गया हमारे पास, थ्री, फाइव, इलेवन, फिर कितना है थ्री, तो थ्री है और ये थ्री बार बार नहीं लिखना है हमको, ठीक है, तो थ्री ही रह जाएगा। उसके बाद ये कितना है थर्टीन।
तो आपको ये भी क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, इसके पहले के भी क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। जहाँ पर भी आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है तो प्लीज़ वीडियो को पॉज कीजिए और पुनः देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। तो please pause video, note it down. Thank you.